सब्सक्राइब करें एके इंडिया योटूब चैनल को साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अब्डेट मिलते रहें और हमारे दूसरे चैनल टेक सर्जी को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दावा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलिज सम्मंदित खबरे मिलती रहें स्वागत दोस्तों आप सभी का एके इंडिया यूडूब चैनल पे दोस्तों आप सभी के लिए 2000 से जादा इंपोर्टेंट क्वेशन आंसर्स लेके आगए हैं जो कि आपके बिहार पुलिस कॉंस्टेबल और दरुगा के एक्जाम में काफी इंपोर्टेंट होगा इसमें आप सभी को फिजिक्स, केमेस्ट्री और बायलोजी से इंपोर्टेंट क्वेशन रहेंगे और काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है तो दोस्तों इसकी स्टार्टिंग प्राइस जो है वो 99 रुपीज रखी गई थी लेकिन सिर्फ आप लोगों के लिए इसकी प्राइस ओनली 35 रुपीज रखी गई है अगर आप सभी बाय करना चाहते हो इसे और स्टडी करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप जाकर इसे बाय कर सकते हो दोस्तो ये है से 24 बिहार पुलिस कॉंस्टेबल एक्जाम 2019-20 के लिए इंपोर्टेंट क्वेश्टन आंसर दोस्तो अगर आप इस पीडियेफ को फ्री में डाउलोड करना चाहते हैं तो आप हमें जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम ग्रूप में साथी दोस्तो www.akindiajob.com की ओफियल वेबसाइट पे विजिट करके भी आप इस पीडियेफ को देख सकते हैं साथी दोस्तो अभी तक आपने हमें यूटूब पे सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर लीजे साथी नीचे छोटा से एक बेल इकन आएगा उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि आप लोगों को हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और दोस्तो खबरी पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजे वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया कि बिहार पुलिस की वेकेंसी कब तक आने वाली है साथी दोस्तो टेलिग्राम ग्रूप में भी आप हमें जॉइन कर सकते हैं आप लोगों को यहाँ पर सारे study materials free में provide कराय जाते हैं दोस्तों मैं आपको बता दू कि सुबह 7 बजे आप लोगों को यहाँ पर एक class मिलेगी जो कि बिहार पुलिस के important question answers कराय जाएंगे और एक class आप लोगों को रात में 9 बजे मिलेगी जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जो मैंने आज questions लिया है वो total 50 questions लिया है और आप लोगों को बताना है कि आज का वीडियो कैसा लगा और हाँ दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तो first question है दोस्तों एक आदमी 10 मीटर से ज़्यादा दूर इस पस्ट नहीं देख सकता है वह किस रोग से ग्रस्त है दोस्तों इसका सही जबाब है निकट दिस्टी दोस तो निकट दिस्टी दोस में 10 मीटर से ज़्यादा दूर तक इस पस्ट नहीं देखा जा सकता है दोस्तों second question है आख का वह अंस जिसमें सबसे अधिक अपवर्तनांग होता है सही जबाब है लेंस तो दोस्तो लेंस है जिसमें सबसे अधिक अपवर्तनांग होता है दोस्तो थर्ट क्वेस्चन है मानों की आख में दूर द्रिष्टी दोस को ठीक किया जा सकता है इसका सही जबाब है उत्तर लेंस का प्रियोग करके तो उत्तल लेंस का प्रियोग करके दूर द्रिष्टी दोस्त को ठीक किया जा सकता है फूर्थ क्वेशन है दोस्तो वाहनों का साइड मिरर किस प्रकार का दर्पन है सही जवाब है उत्तल दर्पन तो वहानों में जो side mirror लगे होते हैं वो उत्तल दर्पन के बने होते हैं 5th question है दोस्तों समतल दर्पन द्वारा बना प्रतिबिम जो दर्पन सतव पर नहीं प्राप्त किया जा सकता है वह क्या कह लाता है सही जवाब है अभासी प्रतिबिम तो 6th question है दोस्तों नाइट्रोजन की खोज किस ने किया था इसका सही जवाब है रदर फोर्ड तो रदर फोर्ड ने नाइट्रोजन का खोज किया 7th question है दोस्तों ओक्सीजन की खोज किस ने किया था तो इसका सही जवाब है सीले और प्रिस्टले ने तो ओक्सीजन की खोज सीले और प्रिस्टले ने किया एट ग्वेशन है दोस्तो अक्रिय गैस आरगन की खोज किस ने किया था इसका सही जबाब है रैमजे और रैले आइन्थ ग्वेशन है दोस्तो इलेक्ट्रॉन की खोज किस ने किया था सही जबाब है जे जे थॉम्सन तो इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया तेंथ क्वेशन है दोस्तो प्रोटॉन की खोज किस ने किया था इसका सही जबाब है गोल्ड स्टीन तो प्रोटॉन की खोज गोल्ड स्टीन ने किया next question है दोस्तों कौन सी दो भौतिक राश्यों की विमाएं समान है तो इसका सही जबाब है कारे और उर्जा तो कारे और उर्जा दोनों भौतिक राश्यों की विमाएं समान है next question है दोस्तों घडी की स्प्रिंग में संग्रक्षित उर्जा होती है इसका सही जवाब है इस्थितित उर्जा तो घड़ी के स्प्रिंग में सनरचित उर्जा, इस्थितित उर्जा होती है नेक्स क्रेशन है दोस्तो घर के चट या छपपर से एक पत्थर को भूमी स्था पर गिराया जाता है तो पत्थर की गतीज उर्जा कब अधिक्तम होगी दोस्तो इसका सही जवाब है भूमी सता पर पहुचने से तुरंत पहले नेक्स क्रेशन है कौन उर्जा का गैर पारंप्रिक स्रोत नहीं है इसका सही जवाब है प्राक्रितिक गैस नेक्स क्रेशन दोस्तो क्या कारण है कि वेक्ति चटान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है इसका सही जबाब है प्रतिक्रिया Next question है दोस्तो एक समान गती के साथ वस्तू क्या हो सकती है इसका सही जबाब है त्वरित हो सकती है तो एक समान गती के साथ जो वस्तू है वो द्रवित हो सकती है Next question है, कौन अभासी बल है? इसका सही जबाब है अपकेंद्रिय बल तो अपकेंद्रिय बल जो है वो अभासी बल है Next question है, जब किसी तलाप के सांजल में इस्थिर पत्तर फेका जाता है तो तलाप के जल में प्रिष्ट पर उठने वाली लहरे होती है इसका सही जबाब है अनुदैद्य और अनुप्रश्ट दोनो Next question है, किसी सिगनल के तरंग के रूप का अधियन किसके द्वारा किया जाता है इसका सही जबाब है ओसिलो स्कोप Next question है दोस्तो, आवरित्ती मॉडूलेशन में क्या पाय जाता है इसका सही जबाब है निश्चित आयम Next question है, कौन सी तरंग निती से नहीं गुजर सकती है सही जबाब है ध्वनी Next question है, इस्थिर तरंग किसके द्वारा उत्पन होती है तो दोस्तो, इसका सही जबाब है सम्मान आवरित्ती की दोनों तरंगों का विप्रित दिशा में गमन करना Next question है, सूर्य के प्रकास का कौन सा भाग शौर कूकर को गरम करता है इसका सही जबाब है दोस्तो, अवरक्त किरने Next question है, मिजौन कन कहा पाय जाते है इसका सही जबाब है कौस्मिक किरनों में Next question है, रेडियो प्रशारन से संबंधित ए-म का पून रूप क्या है सही जबाब है, एम्प्लीट्यूट मॉडिलेशन दोस्तो, Next question है, वह विज्ञानिक जिसने विद्यूत जुंबक्ये तरंगो को दुरस्त स्थानों तक भेजा था सही जबाब है, हेंरिक दोस्तो, Next question है, गामा किरनों की किन किरनों से सबसे अधिक समानता है सही जबाब है, X किरनों की सुरियोदे और सुरियास्त के समय सूरि का रंग लाल क्यों दिखाई देता है दोस्तों इसका सही जबाब है लाल को छोड़कर अन्य सभी रंग प्रकर्णित हो जाते है किसी समुद्र का रंग नीला प्रतीत होता है क्योंकि उस पर पढ़ने वाली सूर की किर्ने इसका सही जबाब है प्रकिर्नित हो जाती है नेक्स क्वेशन है दोस्तो प्रीद्वी के वायू मंडल की अनुपस्थिती में आकास करंग कैसा प्रतीत होता है इसका सही जबाब है काला कौन सी घटना प्रकास की अनुप्रष्ट प्रवित्ति को दर्शाती है दोस्तो इसका सही जबाब है धुरूवी करन इंद्रधनूश तब बनते हैं जब सूर्य का प्रकास बायू मंडल में वर्शा दोस्तो इसका सही जबाब है बून्द पढ़ने से अपवर्तन और आंद्रिक परावर्तन पर विक्रनित होते है Next question है सम्माने नेत्र की सूप्रस्ट द्रिश्टी की दूरी कितनी होती है इसका सही जबाब है 25 cm Next question है किस स्थिति में दूर की चीज़े पर फोकस से हटा कर दिखाई देती है इकट द्रिश्टी दोस Next question है मानो आख की समवेदन सीलता अधिक्तम होती है सही जबाब है हरे छेत्र में Next question है किसी वस्तु का प्रतिभिम रेटीना पर कितने सेकंड तक बनता है इसका सही जबाब है 1 by 16 seconds ओतल दर्पन द्वारा स्क्रीन या सीशा की सतव परदे पर बने वाला प्रचित्रा कहलाता है दोस्तो इसका सही जबाब है वास्तविक Next question है उत्तल तता ओतल दर्पन का उधारन होता है इसका सही जबाब है गोलिये दर्पन Next question है आर्म वायू में द्वानी का वेग सुस्क वायू की तुल्ला में अधिक होता है क्योंकि आर्म वायू में इसका सही जबाब है सुस्क वायू की तुल्ला में घनत्वक कम होता है Next question है दोस्तों हर्ट्स की इकाई क्या है इसका सही जबाब है तरंगों की अरिती नेक्स क्वेश्चन है ध्वनी प्रदूशन की इकाई क्या है? दोस्तो इसका सही जबाब है डेसिबल नेक्स क्वेश्चन है डेसिबल क्या है? इसका सही जबाब है ध्वनी स्तर का एक माप नेक्स क्वेश्चन है दिन के समय में आवासिय छेत्रोक में शोर का सम्मान नुपाद स्तर है इसका सही जबाब है 55 decibel Next question है कौन सी इकाई ध्वनी की प्रबलता की कथित इकाई है इसका सही जबाब है decibel Next question है Hydroscope एक यंत्र होता है जो परिवर्तन दर्शाता है इसका सही जबाब है पानी के नीचे की ध्वनी का Next question है ध्वनी की त्रीवता की एसाई काई क्या है दोस्तो इसका सही जबाब है बाट प्रतिवर्ग मीटर Next question है लिफ्ट में मनुष की मत्था भार उसके वास्त्विक भार से कम होता है तब तो दोस्तो इसका सही जबाब है लिफ्ट का त्वरन के साथ नीचे की ओर जाती है दोस्तो ये थी आज की वीडियो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अग इस वीडियो को शियर करें अपने फ्रेंज के साथ और हाँ दोस्तो अपना स्कोर आप हमें कमेंट शेक्शन में ज़रूर बताईए कि आपने कितने क्वेशन सही किये और चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को ज़रूर सस्क्राइब करें